Hello friends, welcome to Pocket Library YouTube channel. अगर नेक्स्ट एपिसोड जल्दी चाहिए दो वीडियो को 300 लाइक्स जल्दी कंप्लीट करवा देना, comment करके बताओ और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि चैनल की ग्रोथ थोड़ा जल्दी हो सके। And please please Pocket Library channel को सब्सक्राइब भी कीजिए। Thank you. Chapter 36 युवाना ने किया अंश वार। जहां एक तरफ युवाना गुस्से से तमतमाते हुए कफे की ओर बढ़ रही थी और वहीं राजपूत इंडस्ट्री में देवांश जी जो अपने काम में कशरुफ थे। तभी उसके केबिन में उसका असिस्टेंट दंदनाते हुए आ पहुंचा। उसके हाथ में उसका टैम्प था। देवांश साहब, ये ये न्यूज देखिए, उसने कहा और टब देवांश जी के सामने कर दिया। उस टब पर एक न्यूज चल रही थी। आज दोपहर के एक डेढ़ के बीच में दिल्ली में एक बहुत ही भयानक एक्सीडेंट हो गया था। पूछताछ से पता चला है कि ये एक्सीडेंट एक ट्रक ने किया है। ट्रक ने जिस कार को टक्कर मारी वो कार जैसलमेर के जाने माने बिजनेसमैन देवांश राजपूत के बेटे अर्धव राजपूत की थी। ये देखिए, पुलिस कर्मचारी कार को पानी में बाहर निकाल रहे हैं। आप देख सकते हैं कि इस एक्सीडेंट में कार कितनी डैमेज हो गई है। एक न्यूज रिपोर्ट ने लाइव टेलीकास्ट जो तीन चार घंटों पहले का था उसमें कहा। वही ये खबर सुनकर देवांश जी कांप उठे। वो जल्दी से खड़े हुए और अपने असिस्टेंट पर चिल्ला उठे, खड़े खड़े मेरा मुंह क्या देख रहे हो, जल्दी से पता लगाओ कि मेरा बेटा इस वक्त किस हॉस्पिटल में एडमिट है। कहते कहते देवांश जी ने अपने असिस्टेंट का कॉलर पकड़ लिया। देवांश साहब, अर्धव बाबा इस वक्त दिल्ली के हॉस्पिटल में हैं, उस असिस्टेंट ने कहा। देवांश जी उसकी बात सुन उसे लगभग धक्का देकर बाहर की ओर दौड़ पड़े। वहीं दूसरी तरफ युवाना की कार तेजी से आकर कफे के सामने आकर रुकी। कार से उतरते ही उसकी नजर सामने खड़े अपने असिस्टेंट राघव पर गई। मैम सर अभी उसी लड़की के साथ हैं। सुन अंश की शिकायत की, क्योंकि राघव को ये जासूसी वाला काम उसकी एजुकेशन के हिसाब से रास नहीं आ रही था। राघव की बात सुनकर युवाना ने उसके गाल पर थप्पड़ मारकर दांत पीसते हुए कहा, अगर वो अभी उस चुड़ैल के साथ हैं तो तुम अब तक क्या कर रहे थे? साली को मार डालते ना, फिर जो होता मैं देख लेती बास्टर्ड, कहकर युवाना गुस्से से दंदनाते हुए अंदर आई। वही बेचारा राघव गाल पर हाथ रख खड़ा था। अगर उसमें इतनी अक्ल होती तो वो इस खून चूसने वाली युवाना के साथ काम थोड़ी करता। बेचार पे ते साल सालों से युवाना के साथ काम करता आ रहा है और बेचारे ने युवाना के साथ कभी कोई दगाबाजी नहीं की, बल्कि हमेशा युवाना को अपनी बड़ी बहन और आयल मानकर पूरी ईमानदारी से उसके साथ काम किया।
वही युवाना कफे के मेन डोर पर खड़ी कोने की टेबल पर बैठे अपने पति और उस लड़की को देख रही थी, जो बाहर कंट्री से लग रही थी। युवाना गुस्से से गहरी गहरी साँसें ले रही थी। उसकी आंखें और नाक दोनों लाल थी, जबड़े कसे हुए थे। जब वो अंदर आई तो उसके गुस्से का लेवल और बढ़ गया क्योंकि सामने उसका वो हडसम पति टिश्यू पेपर लेकर उस लड़की की ड्रेस साफ कर रहा था। वो लड़की अंश को देख रही थी और रोक भी रही थी। No it's okay, this is my fault, आप रहने दे मिस्टर अंश, उस लड़की ने अंश को रोकते हुए कहा। जिसे सुनकर अंश कहा, कोई बात नहीं मिस जूली, अपने मेरे लिए इतना कुछ किया तो मैं अब आपके लिए इतना तो कर ही सकता हूँ, कह करने जूली को देख, लेकिन तभी अचानक से उसकी नज़र सामने खड़ी अपनी बीवी पर गई जो महाकाली बनकर खड़ी थी, जिसे देखकर अंश की साँसें उसके गले में अटक गई और उसका दिल इतनी जोर से धड़कने लगा कि मानो अभी उसे हार्ट अटैक ही आ जाएगा। अंश हड़बड़ी से जल्दी से खड़ा हुआ और जूली से दूर हुआ और अपने हाथ को मसलते हुए युवाना को देखते अपनी बत्तीसी दिखाने लगा। उसे युवाना की आंखें देखकर ही पता चल गया था कि उसकी बीवी आज उसे जान से मार डालेगी। Mister Ansh, what's happening? Julie ने अंश की हालत देखकर कहा और उसकी नजरों का पीछा किया। युवाना ने जब जूली को देखा तो उसकी जलेसी का अब तो कोई ठिकाना नहीं बचा था, क्योंकि जूली भी काफी हॉट थी, जिसे देख युवाना आगे बढ़ी और उसी टेबल पर बैठ गई और गहरी लाल तिखी नजरों से अंश को घूरते हुए अपनी सर्द आवाज में कहा, आई डियर हस्बैंड, बैठो यहाँ, कहकर युवाना ने दांत पीस लिए। वही बेचारे हमारे अंश बाबू अपना थूक निगलते हुए घेरे से युवाना के साथ बैठ गए, जिसे देख युवाना ने टेबल पर रखा बटर नाइफ उठाया और उसकी नोक पर अपनी उंगली रखते हुए उस धारदार नोक को देखते हुए कहा, माय डियर हब्बी, मुझे देखकर तुम्हारा खिला हुआ चेहरा मुरझाए हुए फूल की तरफ क्यों हो गया? कहकर युवाना ने गुस्से से उस बटर नाइफ को प्लेट में रखकर गोल गोल घुमाने लगी, जिसे एक चर्रा की आवाज निकलने लगी। वो आवाज सुनकर जूली ने अपने कानों पर हाथ रख लिया। वो वो मैं, मतलब मैं, अंश हकलाते हुए मुश्किल से कुछ बोलने की कोशिश कर रहा था कि तभी आग में घी डालने का काम जूली ने करते हुए कहा, मिस्टर अंश, कौन है ये बदतमीज लड़की? उसका इतना ही कहना था कि अचानक से चर्रा की आवाज रुक गई। अंश ने जूली को घूरा। आज मेरा मरण दिन है, अंश ने सोचा। युवाना खड़ी हुई और उसने गुस्से से जूली के बालों को कसकर पकड़ लिया और दांत पीसते हुए कहा, साली कमीनी, एक तो मेरे पति पर दौरे डाल रही है और ऊपर से मुझे बदतमीज कह रही है। कुतिया फिरंगी में तुझे अभी बताती हूँ, कह युवाना ने टेबल पर प्लेट में रखी पेस्ट्री लेकर जूली के चेहरे पर थाप दी।
जिसे देख कफे में तमाशा देख रहे सभी लोग हैरान रह गए। अंश ने तो अपने मुंह पर हाथ रख लिया। वहीं जूली का पूरा चेहरा केक से भर गया था। साली चुड़ैल अपनी खूबसूरती के जाल में मेरे पति को फंसाएगी, ले और ठुस कमीनी, कहकर युवाना ने अंश की प्लेट से भी केक लेकर जूली को जबरदस्ती खिलाने लगी और उसके बालों को चिकनचे लगी। बेचारी जूली सच में चुड़ैल लग रही थी। युवाना गुस्से से जोर से जूली को थप्पड़ मारने वाली थी कि तभी अंश जल्दी से उसका हाथ पकड़कर कहा, पागल औरत, ये मेरी डॉक्टर हैं, बात तो सुन लिया करो पहले, क्या हाल कर दिया है तुमने इस बेचारी का, कहकर अंश ने युवाना को दूर किया और जूली का फेस अपने रुमाल से साफ करते हुए कहा, Miss Julie are you okay? वो रो रही थी। जूली ने रोते हुए नामे सिर हिला दिया। वहीं अंश को किसी गैर लड़की की परवाह करते हुए देख युवाना ने अंश को देखते हुए कहा, अंश डार्लिंग दूर हटो उस लड़की से वरना मैं तुम्हें जान से मार दूंगी, समझे तुम। पर अंश ने युवाना को गुस्से से देखा और कहा, जो करना है करो, मैं तुमसे नहीं डरता सजी तुम, कहकर वो जूली की बाजू पकड़ उसे ले जाने लगा। जिसे देखकर युवाना ने एक और बार कहा, ये आखिरी बार कह रही हूँ मैं, दूर हटो उस लड़की से, वो लगभग चिल्ला उठी, लेकिन ने फिर से उसे इग्नोर कर दिया। जिसे देखकर युवाना की आंखें गहरी हो गई। उसने अपनी गर्दन हिलाते हुए टेबल पर रखा कांटा चम्मच लिया और ना आव देखा ना ताव सीधे अंश की बाजू में घुसा दिया। आहे है, अंश दर्द से तड़प उठी। सभी लोग युवाना का संकीपन देख और ज्यादा हैरान रह गए। मुझे लगता है तुम्हें अपने पैरों पर खड़ा होना रास नहीं आ रहा है, तभी तो तुम मुझे मजबूर कर रहे हो तुम्हें फिर से व्हीलचेयर पर बिठाने के लिए। युवाना ने अंश की आंखों में देखते हुए उसकी बाजू में घुसे चम्मच पर अपनी उंगली से जोर दिया। देखो युवी, मेरी भी कोई पर्सनल लाइफ, इसमें मुझे प्राइवेसी चाहिए और रही बात मिस जूली की तो वो सिर्फ मेरी डॉक्टर हैं जिसने मुझे एक साल में ठीक किया, मैं उसका एहसानमंद हुआ। और रही बात तुम्हारी तो तुम्हें तो सभी लड़कियों से प्रॉब्लम होगी, पर लड़कियों से मुझे मिलना जुलना करना पड़ेगा, तो इसका ये मतलब नहीं कि मैं तुम्हें धोखा दे रहा हूँ। अंश ने दर्द से कहराते हुए कहा और चम्मच को कंपनी बाजू से निकालकर वहां से जाने लगा। अब तो इस आदमी की जबान हद से ज्यादा चलने लगी है, युवाना ने सोचा और आगे बढ़ अंश की कॉलर पकड़ी जूली को उंगली दिखाते हुए कहा, डॉक्टर हो ना मेरे पति की, इसलिए जिंदा तोड़ रही हूँ, वरना मेरी हरकतें देख तो तुम समझ ही गई होगी कि मैं किस हद तक जा सकती हूँ इस आदमी के लिए, कहकर युवाना अंश को खींचते हुए लेकर जाने लगी।
छह अड़तीस यामिनी ने किया युवाना पर वार। अब आगे। युवाना अंश को खींचते हुए बाहर लेकर आई और उसे जबरदस्ती कार में बिठा दिया और खुद ड्राइविंग सीट पर बैठ गई। युवी, अब तुम हद पार कर रही हो, पति हूँ तुम्हारा, कोई चीज नहीं जिस पर तुम अपना रोब झाड़ रही हो, अंश युवाना पर चिल्ला उठा। उसकी बात सुनकर युवाना ने गुस्से से अंश के कॉलर को पकड़ लिया और उसकी आंखों में देखते हुए कहा, दांत पीस कर कहा, मिस्टर अंश राजपूत तुम मेरे हो, तुम युवाना सूर्यवंशी के हो और युवाना सूर्यवंशी अपनी चीज के लिए पोजेसिव हैं और मुझे ये बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं कि तुम मेरे अलावा किसी पराई औरत के करीब आओ। जिस तरह से तुम उसकी ड्रेस साफ कर रहे थे ना, उस हिसाब से मुझे तुम्हारा सिर फोड़ देना चाहिए था, लेकिन तुम में मेरी जान बसती है इसलिए सिर्फ चम्मच घुसाया है तुम्हारे हाथ में, वरना चाकू तुम्हारे पेट से आर पार करने में मुझे टाइम नहीं लगता, समझे तुम, कहकर युवाना ने गुस्से से अंश के होठों को चूमने लगी। अंश युवाना को किस बैंक नहीं कर रहा था और न ही उसे दूर कर रहा था, जिसे देख युवाना ने अंश की पेंट को खोलना शुरू किया। ये महसूस कर अंश ने युवाना को दूर किया और घूरते हुए कहा, दूर रहो तुम मुझसे, कहकर अंश ने अपना चेहरा दूसरी तरफ कर लिया। कल रात तो मुझे खुद से दूर नहीं किया, बल्कि कल तो ऐसे सेक्स कर रहे थे जैसे उसके बाद फिर कभी तुम्हें सेक्स करने को मिलेगा ही नहीं, और आज जब मैं सेक्स करना चाहती हूँ तो मुझे दूर कर रहे हो। क्या वो चुड़ैल इतनी पसंद आ गई तुम्हें, जो अब तुम्हें मेरा करीब आना भी पसंद नहीं आता? युवाना ने अंश को देखते हुए कर्कश आवाज में कहा, जिसे देख अंश ने अपनी बाजू को पकड़ते हुए कहा, जिस औरत को अपने पति की परवाह नहीं उसे बात करने का क्या फायदा। अंश ने युवाना को नहीं देखा और न ही उसके सवाल का जवाब दिया, जिसे देख युवाना की आंखें छोटी हो गई। उसने अंश को देखते हुए गुस्से से कार स्टार्ट की और कार सड़क पर सी की स्पीड में दौड़ने लगी। अंश कसकर सीट पर बैठ गया। कार में पूरी तरह से शांत छाई हुई थी। तभी उस शांति को चिरते हुए अंश का फोन बज उठा, जिसे देख अंश ने फोन रिसीव किया और कान पर लगाया। दूसरी तरफ से जो अंश ने सुना उसे सुन उसकी आंखों हैरानी से बड़ी हो गई। आप पापा का ख्याल रखे, मैं वहां पहुंचता हूं, अंश ने कहा और कॉल डिस्कनेक्ट कर दी। हमें अभी के अभी दिल्ली जाना होगा, अर्धव का एक्सीडेंट हो गया है और पापा की हालत ठीक नहीं है, अंश ने युवाना को देखते हुए जल्दबाजी में कहा। उसकी बात सुनकर युवाना ने कोई रिएक्ट नहीं किया, जिसे देखकर अंश ने कहा, तुम्हें सुनाई नहीं दिया कि मैंने क्या कहा, जल्दी से दिल्ली चलो, पापा को मेरी जरूरत है। पहले मेरे सवाल का जवाब दो, तुम मुझे से प्यार करते हो या उस लड़की से? युवाना ने कार ड्राइव करते हुए कहा। उसकी बात सुनकर अंश ने चिल्लाते हुए कहा, पागल हो क्या, जरा हालत देखकर तो अपनी जिद को साइड में रखा करो। जवाब दो अंश डार्लिंग, वरना मैं चालू कार से कूद जाऊंगी, युवाना ने बिना अंश की तरफ देख कहा।
और कार का दरवाजा खोला, जिसे देखकर अंश हैरान रहा गया। उसने जबरदस्ती दरवाजा बंद किया और चीखते हुए कहा, पागल हो तुम, अगर तुम्हें कुछ हो गया तो वो जीते जी मर जाऊंगा। युवी तुम जान हो मेरी, खुद से भी ज्यादा मैं तुमसे प्यार करता हूँ। बस यही सुनना था, एक युवाना के दिल को ठंडक मिल गई। वैसे अगर तुम मुझसे प्यार नहीं भी करते तो भी मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि मेरा प्यार काफी है हम दोनों के बीच, मुवाना ने कहा। कुछ घंटे बाद दिल्ली हॉस्पिटल में अंश दौड़ता हुए आया तो उसे बाहर ही देवांश जी का असिस्टेंट मिल गया। पापा ठीक तो है ना रंजीत अर्कल, अंश ने इमोशनल होते हुए कहा। देवांश जी के असिस्टेंट का नाम रंजीत था। उन्हें हार्ट अटैक आया था, पर खतरे की कोई बात नहीं है। डॉक्टर ने अभी उन्हें बेहोश कर दिया है ताकि वो स्ट्रेट ना दे, रंजीत अकाल अंश से कहा। जिसे सुनकर अंश ने नम आंखों से कहा, मैं मैं मिलना चाहता हूँ उनसे। रंजीत अकाल ने हाँ में सिर हिलाया और अंश को देवांश जी की वार्ड में लेकर जाने लगे। जाते वक्त अंश ने देखा कि यामिनी वहां बैठी जोर जोर से रो रही थी। रूही भी रो रही थी। किरण झूठे आंसू बहा रही थी। अंश ने रंजीत अकाल की ओर देखा तो उसकी खामोशी का मतलब समझते हुए धीरे से कहा, अर्धव बाबा अब नहीं रहे। उसकी बात सुनकर अंश ने कसकर अपनी आंखें बंद कर ली और गहरी सांस ली। उसे अर्धव से ज्यादा लगाव नहीं था, लेकिन फिर भी उसके लिए बुरा लगा। वही युवाना अंश के पीछे खड़े हो ये सब देख रही थी। उसके होठों पर एक एविल स्माइल थी। अंश देवांश जी की वार्ड में चला गया। उसके जाते ही युवाना अदा से चलते हुए यामिनी की तरफ आई। उसने अफसोस जताते हुए धीरे से कहा, चु चु चु, बड़ा अफसोस हुआ अपने देवर के बारे में सुनकर, बेचारा अर्धव। युवाना की बात सुनकर यामिनी ने उसे घूरा, जिसे देखकर युवाना ने घेरे से यामिनी के ऊपर झुकते हुए उसके कान में फुसफुसाते हुए कहा, वैसे मैंने सुना है कि किसी बड़ी ट्रक से एक्सीडेंट हुआ है। आंखें बड़ी कर हैरानी से कही, ऐसा तो नहीं कि ये एक्सीडेंट एक सोचा समझा मर्डर हो? युवाना की बात सुनकर यामिनी ने लाल आंखों से उसे देखा, जिसे देख युवाना के होठों के कोने मुड़ गए। यामिनी ने गुस्से से अचानक से युवाना की गर्दन को कसकर पकड़ लिया। तूने मारा है मेरे बेटे को, कातिल है तू मेरे बेटे की, आज मैं तुझे जिंदा नहीं छोड़ूंगी मनहूस लड़की, कहकर यामिनी युवाना का गला दबाने लगी। देखो आज मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं है, इसलिए चैप्टर छोटा सा ही अपलोड किया है। प्लीज comment करें और रिव्यूज भी देते रहे। छह उनतालीस बीस साल पहले का वो सच आया देवांश जी के सामने।
अब आगे यामिनी की पकड़ युवाना के गले पर तेज होती जा रही थी। वो युवाना की बातों के अंदाज से समझ गई थी कि उसका बेटा युवाना के कारण मरा है। तुझे आज मैं जिंदा नहीं छोड़ूँगी मनहूस लड़की, तू मेरी बेटे को खा गई, आज मैं तुझे जान से मार दूँगी, यामिनी ने कहा और युवाना का गला उतनी ही तेजी से दबाने लगी। सभी हैरानी से उन्हें देख रहे थे, कई तो यामिनी को पकड़ भी रहे थे। यामिनी युवाना को गला दबाते हुए जमीन पर गिर गई। वो युवाना के ऊपर बैठ उसका गला दबाने लगी, लेकिन युवाना कुछ भी नहीं कर रही थी। उसका चेहरा लाल हो गया था, साँसें उखड़ रही थी। युवाना ने यामिनी को देखते हुए दर्द में भी एविल स्माइल करते हुए धीरे से कहा, तेरे बेटे ने मुझे छूने की कोशिश की थी, मैंने कहा भी था कि बचा सकती हैं तो बचा ले अपने बेटे को, लेकिन तूने शायद मुझे हल्के में ले लिया, बड़ा अफसोस हुआ मुझे। कहते वक्त युवाना की आंखों से आंसू बह रहे थे। वही युवाना की बात सुनकर यामिनी ने युवाना को थप्पड़ मारा। युवाना के होठों से खून निकलने लगा। वो यामिनी को देखते हुए एविल स्माइल कर रही थी। यामिनी युवाना की मुस्कान देखकर ही बौखला रही थी। तुझे आज मैं जान से मारकर अपने बेटे की मौत का बदला लूंगी, युवाना सूर्यवंशी, तेरे कारण ही ये सब कुछ हो रहा है, यामिनी ने कहा। वही दूसरी तरफ युवाना की आंखें बंद होती जा रही थी। कुछ तो चल रहा था उसके दिमाग में, इसलिए युवाना के ऊपर बैठ यामिनी अपनी मनमानी कर रही थी, वरना यामिनी की इतनी औकात नहीं कि वो युवाना सूर्यवंशी की गर्दन पके। युवाना शांत थी, इसका मतलब उसके दिमाग में कुछ और चल रहा था। वही यामिनी लोग खड़े तमाशा देख रहे थे। तभी अचानक से किसी ने यामिनी को लात मारी। यामिनी दूर जाकर गिर गई। उसने सिर उठाकर देखा तो अंश गुस्से से खड़ा था। गर्दन रिहा होते ही युवाना जोर जोर से सांसें लेने लगी, खांसने लगी। यामिनी ने गुस्से से कहा, तुम भी इस मनहूस लड़की के साथ मिले हो, तूने भी मेरे बेटी को मारा है, मैं तुझे और तेरी बीवी को जान से मार दूंगी। कहकर यामिनी अंश की तरफ बने लगी कि तभी वो जोर से मुंह के बल गिर गई। युवाना ने यामिनी के पैर पर लात मारी। ये औरत अपने बेटे की मौत के सदमे में पागल हो गई है, कोई पकड़ो उसे, वरना ये पागल किसी को भी चोट पहुंचा सकती हैं। युवाना ने रोते हुए कहा। ये आंसू झूठे थे, जिसे देखकर यामिनी युवाना की तरफ बढ़ी, लेकिन तभी दो वार्ड बॉय ने उसे पकड़ लिया। छोड़ो मुझे, ये लड़की बहुत खतरनाक है, इसने मेरे बेटे को जान से मारा है और इसका साथ इस मनहूस लड़के ने दिया। तुम दोनों पति पत्नी दोनों मनहूस हो। बीस पहले इस लड़के को मैंने ऊपर से नीचे इसकी मां के साथ फेंक दिया, लेकिन ये मनहूस फिर जिंदा रहकर मेरी नाक में दम करता रहा और ये युवाना की तरफ देख, और ये लड़की आज मेरे बेटे को खा गई, मैं आज दोनों को जान से मार। यामिनी ने इतना ही कहा था कि तभी अचानक से किसी ने उसे एक जोरदार झन्नाटेदार थप्पड़ जड़ दिया।
वहां खड़े सभी हैरान रह गए। यामिनी का चेहरा एक तरफ झुका हुआ था। अंश तो यामिनी का बात सुन सुन्न खड़ा था, उसे आज भी बीस साल पहले की वो रात याद थी जब यामिनी सुप्रिया अंश की मां छत से नीचे फेंकने वाली थी, तभी छोटा सा अंश अपने हाथ में अपना खिलौना गाड़ी लेकर आया था। वो देख सकता था कि कैसे उसकी मौसी ने उसकी मां को छत से नीचे फेंक दिया और बाद में उसे सुप्रिया जी तो मर गई, लेकिन अंश जिंदा रहा, पर व्हीलचेयर पर। अपनी जिंदगी के बीस साल अंश व्हीलचेयर पर बिता दिए थे और यामिनी ने इन बीस सालों में कोई कसर नहीं छोड़ी थी अंश को जीते जी मारने में। वही युवाना भी हैरान थी यामिनी की बात पर। तभी अचानक से उसने महसूस किया कि किसी ने उसका हाथ कसकर पकड़ लिया। युवाना ने अंश को देखा जो गहरी गहरी सांसें ले रहा। उसे बीस साल पहले की वो रात तंग कर देती है, उसकी मां नहीं। वो भूल जाना चाहता था उस रात को, लेकिन आज यामिनी फिर से वही सब दोहरा रही है। युवाना ने अंश को चेयर पर बिठाकर उसे अपने सीने से लगा लिया। वही यामिनी ने जब गुस्से से ऊपर देखा तो उसकी आंखों में खौफ भर गया। उसने गुस्सा में सालों पहले का सच उगल दिया। दे देव देवांश चटटिट की एक और आवाज उस कॉरिडोर में गूंज उठी। देवांश जी ने गुस्से और नफरत से यामिनी को देखते हुए एक और बार उसे चाटा दे मारा। तो तुमने मेरे प्यार मेरी सुप्रिया को जान से मारा, अंश के साथ जो भी हुआ वो तुमने किया और उस सब को एक एक्सीडेंट बताया। तुमने अपनी सगी बहन को जान से मारा, यामिनी देवांश जी ने चिल्लाते हुए कहा और अपनी कमर पर से बेल्ट निकाला, जिसे देखकर सभी की हैरानी का कोई ठिकाना नहीं था। राजपूत गार्ड्स ने उस कॉरिडोर को घेर लिया। यामिनी घबराहट और कैपते पैरों से पीछे कदम लेने लगी। किरण और रूही भी देवांश जी का ये रूप देख कोने में दुबक गई। देवांश जी ने यामिनी की ओर बढ़ते हुए सर्द आवाज में कहा, क्यों मारा तुमने मेरी सुप्रिया को? इस बात की सजा दी तुमने मेरी बीवी और बेटे को, बताओ, कहकर उन्होंने बेल्ट से यामिनी को मारा। आहे है, यामिनी दर्द से चिल्ला उठी। दे देवांश वो वो सब झूठा है। यामिनी अपनी बात पूरी करती उससे पहले एक और बार बेल्ट उसके बदन पर जोर से पड़ी। देवांश जी इस वक्त सिर्फ सच सुनने के लिए खड़े थे, ना कि यामिनी का कोई भी झूठ। मेरा घर तुमने बर्बाद किया, कहकर देवांश जी ने यामिनी को लगातार बेल्ट से मारने लगे। अंश जो युवाना को कसकर पकड़ बैठा था वो कांप रहा था। उसकी कंपन युवाना महसूस कर रही थी। इतने दर्द में है उसका अंश, कितना दर्द और घबराहट भरी है उसमें, युवाना ने सोचा। उसने देखा कि यामिनी देवांश जी के सामने गिड़गिड़ा रही है। राजपूत खानदान हॉस्पिटल में तमाशा कर रहा था। जब दुश्मन अपने ही हो तो तमाशा बन ही जाता है, जिसे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि अपने ही हमें बहुत दर्द दे जाते हैं, जिसे दूसरे क्या सोच रहे हैं उस चीज से फर्क नहीं पड़ता।
चैप्टर 40 देवांश जी नहीं रहे। तब तक वही युवाना भी हैरान थी यामिनी की बात पर। तभी अचानक से उसने महसूस किया कि किसी ने उसका हाथ कसकर पकड़ लिया। युवाना ने अंश को देखा जो गहरी गहरी साँसें ले रहा। उसे 20 साल पहले की वो रात तंग कर देती है। उसकी मां नहीं, वो भूल जाना चाहता था उस रात को, लेकिन आज यामिनी फिर से वही सब दोहरा रही है। युवाना ने अंश को चेयर पर बिठाकर उसे अपने सीने से लगा लिया। वही यामिनी ने जब गुस्से से ऊपर देखा तो उसकी आंखों में खौफ भर गया। उसने गुस्सा में सालों पहले का सच उगल दिया। दे देव देवांश। चटचट की एक और आवाज उस कॉरिडोर में गूंज उठी। देवांश जी ने गुस्से और नफरत से यामिनी को देखते हुए एक और बार उसे चाटा दे मारा। तो तुमने मेरे प्यार मेरी सुप्रिया को जान से मारा। अंश के साथ जो भी हुआ वो तुमने किया और उस सब को एक एक्सीडेंट बताया। तुमने अपनी सगी बहन को जान से मारा, यामिनी, देवांश जी ने चिल्लाते हुए कहा और अपनी कमर पर से बेल्ट निकाला, जिसे देखकर सभी की हैरानी का कोई ठिकाना नहीं था। राजपूत गार्ड्स ने उस कॉरिडोर को घेर लिया। यामिनी घबराहट और कैपते पैरों से पीछे कदम लेने लगी। किरण और रूही भी देवांश जी का ये रूप देख कोने में दुबक गई। देवांश जी ने यामिनी की ओर बढ़ते हुए सर्द आवाज में कहा, क्यों मारा तुमने मेरी सुप्रिया को? इस बात की सजा दी तुमने मेरी बीवी और बेटे को, बताओ, कहकर उन्होंने बेल्ट से यामिनी को मारा। आहे है, यामिनी दर्द से चिल्ला उठी। दे देवांश वो वो सब झूठा है। यामिनी अपनी बात पूरी करती उससे पहले एक और बार बेल्ट उसके बदन पर जोर से पड़ी। देवांश जी इस वक्त सिर्फ सच सुनने के लिए खड़े थे, ना कि यामिनी का कोई भी झूठ। मेरा घर तुमने बर्बाद किया, कहकर देवांश जी ने यामिनी को लगातार बेल्ट से मारने लगे। अंश जो युवाना को कसकर पकड़ बैठा था वो कांप रहा था, उसकी कंपन युवाना महसूस कर रही थी। इतने दर्द में है उसका अंश, कितना दर्द और घबराहट भरी है उसमें, युवाना ने सोचा। उसने देखा कि यामिनी देवांश जी के सामने गिड़गिड़ा रही है। राजपूत खानदान हॉस्पिटल में तमाशा कर रहा था। जब दुश्मन अपने ही हो तो तमाशा बन ही जाता है, जिसे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि अपने ही हमें बहुत दर्द दे जाते हैं, जिसे दूसरे क्या सोच रहे हैं उस चीज से फर्क नहीं पड़ता। अब आगे आज का चैप्टर छोटा सा ही है, पर प्लीज आज मैनेज कर लेना। देवांश जी ने यामिनी को बेल्ट से मारकर अधमरा कर दिया था। हॉस्पिटल में तमाशा हो रहा था, लेकिन किसी भी इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो उस हो रहे तमाशे को रोके, क्योंकि देवांश जी हॉस्पिटल के ट्रस्टी थे और ऊपर से गार्ड्स ने कॉरिडोर को ब्लॉक कर दिया था। बताओ मुझे यामिनी की क्यों तुमने मेरा हंसता खेलता परिवार तोड़ दिया, बताओ वरना आज मैं तुम्हें जान से मार दूंगा, देवांश जी ने यामिनी को बेल्ट से मारते हुए दांत पीसकर गुस्से से कहा।
अंश की मां सुप्रिया राजपूत देवांश जी का प्यार थी। प्यार किया था दोनों ने। उन्हें अफसोस था उस सुबह का जब वो नेक्स्ट यामिनी के साथ बिस्तर पर थे, और दर्द था दिल में कि वो अपने घर, अपनी बीवी और अपनी प्यार की निशानी अंश को बचा नहीं पाए। फिर चाहे भले ही अंश जिंदा था, लेकिन ये कैसी जिंदगी हुई, एक व्हीलचेयर वाली जिंदगी। उस जिंदगी में भी यामिनी ने अंश को जीते जी लगभग मार डाला था। यामिनी देवांश जी का ये भयानक रूप देख कांप रही थी, उनके सामने हाथ पैर जोड़ रही थी। पर मजाल थी कि वो सच बताए, क्योंकि उसे पता था अगर 20 साल पहले का वो आधा सच बाहर आया तो देवांश जी यामिनी को तो जान से मारेंगी ही, लेकिन मरे हुए अर्धव से नफरत करेंगे और रूही को भी ऐसी नज़र से देखेगी कि मानो वो यामिनी की अयाशियों की निशानी हो। पर सच तो रूही देवांश जी की ही बेटी थी, भले ही अर्धव राणा ठाकुर की औलाद था, लेकिन रूही में राजपूतों का खून था। देवांश, देवांश मुझे माफ कर दो, उस रात जो हुआ वो सब सुप्रिया ने किया था, वो वो मुझे और हमारे बच्चे को मारना चाहती थी, ये कहकर कि तुमने मेरा घर बर्बाद कर दिया। और इसी उधे उधेड़ बूंद में सुप्रिया छत से नीचे गिर और अंश भी अपनी मां को बचाते बचाते गिर गया। देवांश, मैं सच बोल रही हूँ, मेरा यकीन। झूठी है ये, झूठी हो तुम, तू तुमने मेरी माँ को बालों से पकड़ छत से फेंक दिया था और और मुझे भी, क्योंकि मेरी माँ ने तुम्हें उस आदमी के साथ देख लिया था, इसलिए तू तुमने ये सब किया। तुम झूठी हो, झूठी हो तुम यामिनी। यामिनी अपने झूठे शब्दों को पूरा करती उससे पहले अंश ने रोते हुए किसी मासूम बच्चे की तरह कहा। वो युवाना के सीने से लग यामिनी को घूर रहा था। उसकी कंपन युवाना महसूस कर रही थी। उसका अंश डरा हुआ है। युवाना ने यामिनी को तिखी नजरों से घूरा। वही अंश की बात सुनकर यामिनी सहित सभी हैरान थे। देवांश जी ने अंश की तरफ देखा तो अंश ने किसी बच्चे की तरह रोते हुए कहा, पापा इस इस औरत ने मां को उस रात छत से नीचे गिराया था और मुझे भी, क्योंकि मैंने ये सब होते हुए देख लिया था। ये ये औरत झूठी है पापा, इस औरत के उस आदमी के साथ रिश्ते थे। माँ को सब पता था, लेकिन इसने मार डाला मेरी माँ को। ये ये गंदी हैं, गंदी हैं ये। कहते वक्त अंश की सांसें भारी हो रही थी। वही अंश की हालत देख युवाना का चेहरा गुस्से से कांप रहा था। वो अभी कोने में पड़ी उस शातिर औरत को जान से मार देगी, लेकिन अंश ने जो युवाना को कसकर पकड़ रहा था उसे देखते हुए युवाना गुस्सा कंट्रोल कर रही थी, क्योंकि उसकी बाहों में अंश सेफ था। देवांश जी ने जब अंश की बात सुनी तो वो लखा आ गए। हाथों से बेल्ट नीचे गिर गई और अचानक से देवांश जी निधाल से फर्श पर गिर गए।
पापा, अंश चीख उठा। युवाना और अंश ने देवांश जी को सहारा दिया। डॉक्टर अंश ने जोर से डॉक्टर को पुकारा। डॉक्टर दौड़ते हुए आए। यामिनी अभी कोने में दुबकर बैठी हुई थी। रूही अपने डैड की हालत देख रोने लगी थी। डॉक्टर ने जब देवांश जी की सांसें और धड़कनें चेक की तो उनके चेहरे पर निराशा थी। I am sorry, doctor ने अंश को देखते हुए धीरे से कहा। बात पूरी नहीं थी लेकिन अधूरी भी नहीं थी। डॉक्टर की बात सुनकर मानो सब सुन्न हो गया था। डैड, रूही देवांश जी के सीने पर सिर रख फफकर रो पड़ी। अंश देवांश जी से दूर हो गया। वो दीवार से लग बैठा फर्श पर पड़े अपने पापा को देखने लगा, जो अब इस दुनिया में नहीं थे। अपने प्यार सुप्रिया का दर्द देवांश जी सह ना सके और हार्ट अटैक से चल बसे। युवाना की आंखें आज शायद दूसरी बार नम थी। जब उसके माँ बाप चले गए थे तब तो वो अपने दादाजी के गोद में रो रही थी। छोटी थी तब वो। उसके बाद युवाना की आंखों में आंसुओं ने आज अपनी जगह बना ली। वही यामिनी देवांश जी की लाश को एक टक देख रही थी। अपनी जिंदगी के 20 साल उसने देवांश जी के साथ बिताए थे। जाहिर सी बात थी उसे दुख हो रहा था, लेकिन अब को फायदा भी नहीं था। देवांश जी चले गए थे। एक सच जाने बीना की अर्धव राणा ठाकुर की औलाद थी। अगर नेक्स्ट एपिसोड जल्दी चाहिए दो वीडियो को 300 लाइक्स जल्दी कंप्लीट करवा देना, comment करके बैठो और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि चैनल की ग्रोथ थोड़ा जल्दी हो सके। And please please Pocket Library channel को सब्सक्राइब भी कीजिए। Thank you.